Welcome back to another video और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं educational institute, university और Colleges के बारे में। अगर आप ओन करते हैं आपका कोचिंग इंस्टीट्यूट, university और किसी भी तरीके का कॉलेज आप रन कर रहे हैं, आपको तीन मेजर प्रॉब्लम फेस करना पड़ती होंगी। पहला तो मार्केटिंग, दूसरा सेल्स एंड तीसरा leads. इन सबको मैनेज करना अभी थोड़ा टिपिकल है। अगर आप डिजिटली इसको मैनेज करना चाहते हैं तो वो इस वीडियो में हमने कवर किया है। इस वीडियो को पूरा देखिए, आपको पता चल जाएगा कि कैसे आप आपकी मार्केटिंग, कैसे आप अपनी leads और सेल्स को इजीली मैनेज करके रेवेन्यू को टेन एक्स कर सकते हैं। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो मैं आ गया हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक पीपीटी मैंने क्रिएट की है फॉर educational institutes. तो हम एक एक you know slides को देखेंगे और इसके अंदर इन्फॉर्मेशन है इसको आपको कैप्चर करना है और इसको अगर आप इंप्लीमेंट करते हैं तो आप easily lead, sales and marketing से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है वो आप इजीली मैनेज कर सकते हैं, इजीली सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। ओके, तो जो there are three major problem of each institute. सबसे पहले तो मार्केटिंग, क्योंकि मार्केटिंग में बहुत पैसा लगता है और जब हम पैसा लगाते हैं तो डेफिनेटली आपके पास leads आएंगी, लेकिन अगर उन leads पे टाइमली आप काम नहीं करेंगे तो सेल्स नहीं आएगी। तो मार्केटिंग को कैसे मैनेज करना है, सेल्स को कैसे मैनेज करना है, leads को कैसे मैनेज करना है, ये सब हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। अब सबसे पहले हमें समझना है कि जो हम मार्केटिंग कर रहे हैं, बहुत सारे institute different kind of marketing करते हैं। कुछ लोग ऑनलाइन मार्केटिंग करते हैं, कुछ लोग ऑफलाइन मार्केटिंग करते हैं। ठीक है, और बहुत सारे चीज़ें होती हैं जिसके थ्रू हम डेटा कैप्चर करते हैं, चाहे वो फिर वो फॉर्म्स के फॉर्म्स की हम बात करें या किसी भी तरीके के सोर्सेज की बात करें, तो हम डेटा बहुत सारी जगह से कैप्चर करते हैं एज एन लीड। तो ऑनलाइन मार्केटिंग जो लोग करते हैं, जो लोग ऑफलाइन मार्केटिंग करते हैं, या फिर हम किसी डिफरेंट तरीके से डेटा कैप्चर करते हैं, फील्ड विजिट कर रहे हैं, कैनोपी है, कस्टम फॉर्म्स हमने बना रखे हैं, तो ये सब जितने भी सोर्सेज हैं इन सबको हमें एक जगह पे सबसे पहले कनेक्ट करना होगा। अगर आप ये कनेक्ट नहीं करोगे तो leads आपकी मल्टीपल जगह पे जाएंगी और उसको मैनेज करना और टफ हो जाता है। तो ये जो सिस्टम है ये हेल्प करता है आपके मल्टीपल सोर्सेज को कनेक्ट करने के लिए। हम मूव ऑन करते हैं एक और स्लाइड पे। सो लेट्स अंडरस्टैंड, आप ऑनलाइन मार्केटिंग में आप फेसबुक एड रन कर रहे हैं, गूगल एड रन कर रहे हैं, आप you know different kind of P to B platform use कर रहे हैं, फिर करियर थ्री सिक्सटी हो गया, शिक्षा डॉट कॉम हो गया, कॉलेज दुनिया हो गया, ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म है जहाँ से आप leads लेते हैं, मतलब कॉलेज और इंस्टीट्यूट्स में वो leads लेते हैं। तो जितने भी आपके ऑनलाइन मार्केटिंग सोर्सेज हैं उनको हम एक सिंगल प्लेटफॉर्म पे कनेक्ट करते हैं जहाँ पे हम ट्रैक कर सकते हैं कि किस इंस्टीट्यूट की किस सोर्स से कितनी leads आपके पास आ रही हैं, फेसबुक से कितनी आ रही हैं, गूगल से कितनी आ रही हैं, करियर थ्री सिक्सटी आपको कितनी दे रहा है, शिक्षा डॉट कॉम आपको कितना दे रहा है, आपकी वेबसाइट से कितनी leads आ रही हैं। तो इन सारे मार्केटिंग सोर्सेज को एक जगह जब हम कनेक्ट करते हैं तो you can track the performance of each marketing source के कहाँ से कितनी leads आपके पास आ रही हैं। ठीक है, दूसरा, अगर आप ऑफलाइन मार्केटिंग करते हैं, ब्लड से आपने पेपर या प्रिंट मीडिया में बहुत बड़ा ऐड दिया है, आपने होर्डिंग लगा रखे हैं आपके शहर में, आप डिजिटल बिलबोर्ड यूज़ कर रहे हैं, नेटवर्किंग करते हैं, कोल्ड कॉलिंग हो रही है, आप टीवी एफएम पे you know ad run कर रहे हैं, आपकी टेली कॉलिंग टीम है जो काम करती है, ये सब ऑफलाइन मार्केटिंग के सोर्सेज होते हैं जहाँ पे कॉलेज और institutes काफ़ी ज़्यादा you know पैसा खर्च करती है, universities काफ़ी पैसा खर्च करती है, क्योंकि अगर मैं full पे full page paper ad की बात करते हैं तो वो पाँच से छः लाख के आसपास होता है और इतना ही एक होर्डिंग की कॉस्ट भी आती है। तो ये काफ़ी महंगे सोर्सेज होते हैं और अगर हम इन सोर्सेज को प्रॉपरली मैनेज नहीं करेंगे तो हम काफ़ी ज़्यादा बिजनेस, काफ़ी ज़्यादा पैसा लॉस करेंगे। ठीक है, तो ऑफलाइन मार्केटिंग सोर्सेज को भी हमें एक सिंगल प्लेटफॉर्म पे कनेक्ट करना है। अब हम मूव ऑन करते हैं फॉर्म्स। तो डेफिनेटली जब भी हम कॉलेज, यूनिवर्सिटी या you know किसी भी तरह के institutes की बात करते हैं तो यहाँ पे मल्टीपल फॉर्म्स की बहुत ज़रूरत होती है। अब ये जो फॉर्म्स होते हैं ये पेपर के मोड में होते हैं, पेपर फॉर्म्स होते हैं, जैसे कि admission फॉर्म हुआ, फीस का फॉर्म हुआ, क्लास रजिस्ट्रेशन, मल्टीपल फॉर्म्स होते हैं। But with this tool you can create multiple web forms to capture the data. So you can create multiple forms to capture the data. आप admission फॉर्म ऑनलाइन बना सकते हैं, फीस का फॉर्म बना लिया आपने, या क्लास रजिस्ट्रेशन का फॉर्म हो गया, लीव फॉर्म हो गया, कोई भी फॉर्म है वो आप ऑनलाइन क्रिएट कर सकते हैं। इससे आपका जो भी सिस्टम है वो पेपरलेस हो जाएगा। आप जितने भी फॉर्म्स हैं उनको ट्रैक कर सकते हैं, कहाँ से कितना डेटा आप कैप्चर कर रहे हैं। इसके बाद different kind of lead magnets आपको मिलते हैं सिस्टम के साथ, जैसे कि अगर आपको डेटा कैप्चर करना है विद क्यू आर कोड, आपको डेटा कैप्चर करना है with missed call number, I V R, A P I, custom form, short code, long code, multiple tools होते हैं जो आपको हेल्प करते हैं लीड डेटा कैप्चर करने के लिए। तो ये सारे के सारे आपको लीड मैग्नेट्स मिल जाते हैं इस सिस्टम के साथ, जो कि बहुत ज़्यादा यूज़फुल है आज की डेट में टू कैप्चर द लीड. ठीक है, अब सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, आपकी जो सेल्स की टीम है आप उनको कैसे मैनेज करते हैं, क्योंकि वो भी एक बहुत बड़ा एक्सपेंस है। आपके पास अगर दस लोगों की सेल्स की टीम है, अगर आप उनकी परफॉर्मेंस को ट्रैक नहीं करेंगे तो डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा लॉस होगा, क्योंकि सैलरी एट द एंड हमें पे करना है। तो आप इस सिस्टम में अपनी सेल्स टीम को क्रिएट कर सकते हैं, फिर चाहे वो फील्ड स्टाफ है, फिर चाहे वो बैक एंड स्टाफ है स्टाफ है। आप अपॉइंटमेंट मैनेजमेंट पूरा देख सकते हैं, जहाँ पे जो भी उनके अपॉइंटमेंट्स हैं आपकी टीम के, चाहे फिर वो बैक एंड है चाहे वो फील्ड है, उन सब के अपॉइंटमेंट आप देख सकते हैं। You can assign leads personally to you know any sales team. आपको एक सेल्स टीम की ऐप मिल जाती है जिसमें सेल्स टीम अपने सारी एंट्री करती है, वो जिस भी लोकेशन पे वहाँ से इमीडिएट लाइव डेटा सिस्टम में डाल सकती है एज इन लीड फॉर्म। आप टीम की परफॉर्मेंस ट्रैक कर सकते हैं कि क्या परफॉर्मेंस चल रही है। आप उनके फॉलोअप कैलेंडर देख सकते हैं, क्या फॉलोअप्स ड्यू हैं। आपको टारगेट कैलकुलेटर मिलता है जहाँ पे आप टारगेट को कैलकुलेट करके डाल सकते हैं कि आपकी जो टीम है उसकी सैलरी क्या है और उसके अकॉर्डिंगली क्या टारगेट आपको देना चाहिए। ठीक है, आपकी जो भी सेल्स टीम होती है उन सबको एक सेपरेट लॉगिन मिलता है अपने सिस्टम में लॉगिन करने के लिए, वहाँ पे वो अपना सारा लीड डेटा और अपनी सारी you know leads को मैनेज कर सकते हैं। Side by side cross sell upsell का ऑप्शन मिलता है।
इसके अलावा फनल मूवमेंट, मतलब आपका लेट से कोई किसी ने कोई कोर्स सेल किया है और एक और कोर्स अगर आपको सेल करना है तो आप उस तरीके का काम भी कर सकते हैं, तो आप फनल मूवमेंट मिल जाती है। अगर कहीं पे आपका लीड ए ए ए प्रोडक्ट के लिए नर्चर हो गई तो उसको बी प्रोडक्ट के लिए भी आप you know move कर सकते हैं, ठीक है। तो फनल मूवमेंट भी इसके अंदर आपको मिल जाता है। अब मूव ऑन करते हैं कि Lead Management. तो Lead Management एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल एक पार्ट है जो कि अगर हम प्रॉपरली मैनेज नहीं करते तो बहुत सारी leads स्पिल हो जाती हैं और you know हमारा पैसा भी बर्बाद होता है। तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, आप leads को मैनुअली ऐड कर सकते हैं, मैनुअली आप मैनेज कर सकते हैं और आप असाइन कर सकते हैं leads को अपनी सेल्स टीम को। इसके अलावा आपको जैसे मैंने पहली स्लाइड में बताया था कि आप मल्टीपल लीड सोर्सेज को कनेक्ट कर सकते हैं, it will help you to आप मल्टीपल लीड सोर्सेज को कनेक्ट कर सकते हैं, it will help you to capture the data, okay, and it will give you the report कि कहाँ से कितनी ज़्यादा leads आपके पास आ रही हैं। अच्छा, इसका सबसे important and I M P part ये है कि आपकी जो लीड लीकेज है वो जीरो हो जाती है। मतलब हम सारे सोर्सेज को जब कनेक्ट कर देते हैं तो कोई भी चांस नहीं होता कि कहीं से कोई लीड लीकेज हो रही है, सारी की सारी लीड आपके सिस्टम में इंसर्ट होती हैं। इसके अलावा आपके पास टाइमली लीड अलर्ट आता है, जब भी कोई नई लीड आ रही है वो आपके मोबाइल पर जाएगी एज एन या एसएमएस के फॉर्म में आएगी या व्हाट्सअप के फॉर्म में आएगी। अब आप चाहते हैं कि ये लीड आपके सेल्स टीम के पास भी जाए तो दैट इज़ ऑल्सो पॉसिबल। इसके अलावा आप लीड असाइन मैनुअली ऑटो मतलब मैनुअली भी कर सकते हैं, ऑटोमेटिकली भी कर सकते हैं और अपने किसी एक्सपर्ट टीम मेंबर को भी असाइन करवा सकते हैं ऑटोमेशन के साथ, ठीक है। इसके अलावा leads के लिए आप मल्टीपल टैग्स क्रिएट कर सकते हैं, चाहे फॉलोअप है, डेमो है, फेक है, रेडी टू पे है, इंटरेस्टेड है, नॉट इंटरेस्टेड है, ऐसे मल्टीपल टैग्स क्रिएट कर सकते हैं सो that आपकी टीम या आप उन leads को टैग कर सकते हैं उन पर्टिकुलर टैग्स के अंदर और आपको एक अच्छा ओवरव्यू मिल जाता है कि आपकी जो leads आई हैं वो किस किस स्टेजेस पर पड़ी हुई हैं। इसके अलावा आप leads को सेगमेंट का सेगमेंटेशन कर सकते हैं, चाहे स्टेटस वाइज हम बात करें, सोर्स वाइज करें, तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको सी सिस्टम के साथ मिलती है। इसके अलावा आपको एक पूरा लीड नर्चर प्रोसेस मिलता है कि किस तरह से आप लीड को नर्चर कर सकते हैं, वो मैं आपको आने वाली स्लाइड में बताने वाला हूँ। इसके अलावा आपको लीड फॉलोअप एक सिस्टम भी मिल जाता है, leads को कैसे ट्रैक करना है। अच्छा, एक लीड tracking अलग है और leads की जो वैल्यू होती है वो ट्रैक करने एक अलग बात होती है। मतलब अगर आपके पास कोई लीड आ रही है, उस लीड की वैल्यू क्या है, मतलब एक लीड आपको कितना पैसा देगी, तो उस leads की उस लीड की अगर आपने वैल्यू ट्रैक कर ली तो वो आपको बहुत अच्छा you know तो आपको एक ओवरव्यू मिल जाता है कि टिल मंथ एंड आप कितना बिजनेस जनरेट करेंगे। इसके अलावा आपको leads leads का एक फॉलोअप कैलेंडर दिखता है, जितनी भी leads हैं उनके कब कब फॉलोअप ड्यूज़ हैं। इसके अलावा lead conversion प्रोसेस आप इसमें क्रिएट कर सकते हैं। तो Lead Management में आपको बहुत सारे फीचर मिलते हैं। मैंने यहाँ पे कुछ आपको I am P features लिख दिए हैं, जब आप एक बार सिस्टम में लॉगिन करके देखेंगे तो आपको इससे ज़्यादा फीचर्स मिलेंगे। अब यहाँ पर आपको एक मैंने वर्क फ्लो दिखाया। लेट से आपके पास फेसबुक, गूगल या इंस्टाग्राम से कोई लीड आ रही है, तो जैसे ही वो लीड आएगी वो इमीडिएटली यहाँ पे आप देखिए असाइन हो जाएगी आपके सेल्स एक्सपर्ट को। फिर उन ये ऑटोमेटिकली असाइन हो रही है, सेम जो लीड का अलर्ट है उसके मोबाइल पर चला जाएगा। फिर वो चाहे एसएमएस की बात करें या हम व्हाट्सअप की बात करें उस पर चला जाएगा। लीड आपकी इमीडिएटली सीआरएम में जाएगी, आप उस लीड की वैल्यू ट्रैक कर सकते हैं, फॉलोअप मैनेज कर सकते हैं, रिमाइंडर्स मैनेज कर सकते हैं, स्टेटस आप डाल सकते हैं एंड टास्क। इसके अलावा सिस्टम से ऑटोमेटिकली एक you know एक वर्क फ्लो ट्रिगर होता है। जैसे ही लीड आपके पास आएगी उसके ऊपर एक वेलकम मैसेज चला जाएगा। अब ये आप चाहे एसएमएस पे भेजें, व्हाट्सअप पे भेजें, आपको टेस्टिमनी भेजना है, प्रोडक्ट वीडियो भेजना है, डील्स एंड डिस्काउंट डालने हैं, ये सब आप वर्क फ्लो बना सकते हैं। और कुछ इस तरीके से वर्क फ्लो बना सकते हैं, day one, day two, day three, day four, five या पाँच मिनट के अंतर में दस मिनट, फिर पंद्रह मिनट, फिर बीस मिनट, ऐसे करके आप इस तरीके के वर्क फ्लोज क्रिएट कर सकते हैं। इससे होता क्या है कि जो leads आपके पास आ रही है उसके ऊपर इंगेजमेंट काफ़ी अच्छी हो जाती है, तो वो उससे आपके ब्रांड की रिकॉल वैल्यू काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो हम मूव ऑन करते हैं एक और स्लाइड पे। तो लेट्स से बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, बहुत सारे इंस्टीट्यूट होते हैं जो कि you know एक एक होर्डिंग पे भी ऐड रन कर रहे हैं। होर्डिंग पे तो आप होर्डिंग में एक मिस्ड कॉल नंबर आप लगा सकते हैं जहाँ पर आपको, जहाँ पे आप you know data capture कर सकते हैं रियल टाइम में, and the same workflow you can trigger. तो मैं एक और स्लाइड पर, यहाँ पे आप देखेंगे कि हमने एक और वर्कफ्लो बनाया है जहाँ पर अगर आप पेपर एड रन कर रहे हैं, पेपर एड देते हैं, तो आप क्यूआर सिस्टम यूज़ करके किस तरीके से एक फॉलोअप सिस्टम क्रिएट कर सकते हैं। तो जब हम क्यूआर कोड क्रिएट करते हैं तो एक कस्टम फॉर्म ओपन होता है और उस फॉर्म से जो डेटा कैप्चर होता है वो ऑटोमेटिकली असाइन हो जाता है एक सेल्स एग्जीक्यूटिव को, और और आप ये बोल सकते हैं कि आपके कॉल सेंटर को। देन उसके ऊपर follow up and status reminder, जो भी सारी चीज़ें मैंने प्रीवियस स्लाइड में थी वो सब आप कर सकते हैं। मेथड अलग अलग है, क्यूआर कोड से अगर आपको डेटा कैप्चर करना है, मिस्ड मिस्ड कॉल से डेटा कैप्चर करना है, कस्टम फॉर्म से डेटा कैप्चर करना है, तो वो सब आप कर सकते हैं। और इसके साथ साथ आप वर्क फ्लो भी ट्रिगर करा सकते हैं, जैसे कि थैंक यू मैसेज हो गया, वेलकम मैसेज हो गया, प्रोडक्ट वीडियो हो गया, डील्स डिस्काउंट एंड ऑफर्स हो गए, ये सब आप ट्रिगर करा सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में आ गया और एक और वर्कफ्लो दिखा रहा हूँ। तो लेट्स से जैसे कि आपको सिर्फ व्हाट्सएप पे ट्रिगर करना है, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि एक इंस्टेंट व्हाट्सअप चला गया, फिर दूसरे दिन कुछ चला गया, फिर पाँचवें दिन कुछ चला गया, फिर सातवें दिन कुछ चला गया। ये आप क्रिएट कर सकते हैं as per your you know need, किस टाइम पे आपको ये ट्रिगर करना है, आपको मिनट्स के का डिले लगाना है, जैसे कि दस मिनट बाद कुछ जाना चाहिए, एक घंटे बाद कुछ जाना चाहिए, वो भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे तो जो फ्लो बना हुआ है जहाँ पर एक मैसेज जा रहा है, फिर एक एसएमएस जा रहा है, एक व्हाट्सअप जा रहा है, एक ईमेल जा रहा है और एक कॉल जा रहा है। तो ये सब आप इस वर्क फ्लो, इस तरीके के वर्क फ्लो भी आप क्रिएट कर सकते हैं अगर आपको leads को ज़्यादा अच्छे से इंगेज करना है तो। अब हम बात करते हैं टास्क मैनेजमेंट की। तो इस सिस्टम में आपको ऑप्शन मिलते हैं टास्क को मैनेज करने के लिए, मतलब आप टास्क क्रिएट कर सकते हैं एंड टास्क आप असाइन कर सकते हैं, ग्रुप में टास्क असाइन कर सकते हैं, सिंगल टास्क असाइन कर सकते हैं। आपको मल्टीपल रिपोर्टिंग्स के इसके अंदर ऑप्शन मिल जाते हैं। आप ट्रैक कर सकते हैं कि कौन सा टास्क पेंडिंग है, कौन से टास्क पे क्या आपने असाइन करा हुआ है, कंप्लीट कितने हो गए, ये सब आपको एज रिपोर्ट मिल जाता है। तो आप टास्क मैनेजमेंट एक बहुत अच्छा आपको सिस्टम मिलता है इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन के साथ।
इसके अलावा आपको अपॉइंटमेंट मैनेजमेंट का एक बहुत ही यूनिक फीचर मिलता है, जहाँ पे आप अपने अपना कैलेंडर आप डिज़ाइन कर सकते हैं और उसको आप इंटीग्रेट कर सकते हैं विथ your website and आप नोटिफिकेशन सेटिंग के थ्रू आप हर अपॉइंटमेंट पर कुछ ना कुछ ट्रिगर करवा सकते हैं और जो भी अपॉइंटमेंट आ रहा है आप उसका लीड भी ले सकते हैं। इसके अलावा आपको रिपोर्ट मिलती है कि आपके पास कितने अपॉइंटमेंट्स आए हैं, कितने पेंडिंग है, कितने ड्यू हैं। तो आपको अपॉइंटमेंट मैनेजमेंट एक बहुत ही सिंपल टूल बट बहुत ही एडवांस फीचर के साथ आपको मिलता है, वो भी इस एप्लीकेशन के अंदर। हाँ, थोड़ा और मूव ऑन करते हैं। तो जैसे कि आप अगर फेसबुक और गूगल एड रन करते हैं तो डेफिनेटली वो आप कनेक्ट तो कर ही सकते हैं, बट उन दोनों के जैसे कि फेसबुक इनसाइट और गूगल एनालिटिक दोनों आपको इस सिस्टम में मिलता है। तो आपको बार बार गूगल एनालिटिक और फेसबुक इनसाइट में जाकर देखना नहीं है कि कितनी leads आई हैं, कितनी पेंडिंग है, क्या है, वो सब आपको यहीं पे दिख जाएगा कि आपको किस सोर्स से कितनी लीड आई है। गूगल एनालिटिक आप जैसे ही लॉगिन करेंगे तो आपको एक सेपरेट ऑप्शन मिलेगा गूगल एनालिटिक का और सेम विद फेसबुक इनसाइट। तो जैसे आप उन लोगों उन दोनों ऑप्शन को जब आप यूज़ करेंगे तो आपको दोनों के सेपरेट डेटा आपको मिलेंगे। अच्छा, इसमें एक और फीचर है फेसबुक के लिए, जो भी आपकी फेसबुक पोस्ट हैं आप उन पोस्ट के ऊपर you know auto reply set कर सकते हैं। लेट से आपने कोई पोस्ट डाला, ओके, और उसके ऊपर किसी ने रिप्लाई करा तो प्री डिफाइंड मैसेजेस भी आप ट्रिगर करा सकते हैं विद this tool, ठीक है। तो जो भी आपकी पोस्ट है उसके ऊपर आप ऑटोमेशन लगा सकते हैं, उसके ऊपर ऑटोमेशंस ऑटोमेशन के through different kind of content trigger करवा सकते हैं। इसके अलावा आपको ऑप्शन मिलता है मल्टीपल टेम्पलेट्स को मैनेज करने का, मतलब आपको कंप्लीट टेम्पलेट मैनेजमेंट मिल जाता है। मतलब अगर आपको leads मोबाइल में चाहिए तो उसका एक टेम्पलेट आप क्रिएट करा सकते हैं, कर सकते हैं। leads आपको व्हाट्सअप पे चाहिए तो उसकी एक टेम्पलेट क्रिएट करा सकते हैं। टास्क आपको व्हाट्सअप पे चाहिए तो उसकी आप टेम्पलेट बना लो। फिर एसएमएस की टेम्पलेट, व्हाट्सअप की टेम्पलेट, ईमेल की टेम्पलेट, वॉइस कॉल की टेम्पलेट, ये सब आपको एक पर्टिकुलर you know module मिल जाता है जहाँ पर आप सारी की सारी टेम्पलेट्स मैनेज कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे कि मैंने बताया था टैग्स क्रिएट कर सकते हैं आप, डेमो हो गया, फेक leads हो गई, रेडी टू पे है, फॉलो अप है, इंटरेस्टेड है, स्पैम है, पेड है, you know unpaid है, इस तरीके के आप टैग्स क्रिएट करके leads को प्रॉपरली मैनेज कर सकते हैं, टैग कर सकते हैं इन टैग्स के अंदर, सो that आपको पता चले कि कौन सी leads के क्या स्टेटस है। स्टेटस एक अलग चीज़ हो जाती है और टैग्स एक अलग चीज़ हो जाती है, बट आप उसको टैगिंग कर सकते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि इस टैग में कितनी leads पड़ी हुई हैं। इसके अलावा अगर हम अदर फीचर्स की बात करें तो आपको ऑप्शन मिलते हैं सेंड विशेज़ के, मैनेज डॉक्यूमेंट्स के, मल्टीपल रिपोर्ट फॉर्मेट्स आपको मिल जाते हैं, आपको ए पी आईज़ मिल जाती हैं। इसके अलावा आपको एक हेल्प का ऑप्शन मिल जाता है जहाँ पे आपको कंप्लीट इस एप्लीकेशन का you know how to use का एक पूरा different you know knowledge base मिलता है जहाँ पे आप जाके पढ़ सकते हैं पूरा कि कैसे आपको ये पूरा का पूरा एप्लीकेशन यूज़ करना है। इसके अलावा आपको व्हाट्सअप मार्केटिंग मिल जाती है इसी सिस्टम के साथ और आपको व्हाट्सअप बिजनेस एपीआई भी मिल जाती है इसी सिस्टम के साथ, ठीक है। तो अगर हम जो डेटा आपके पास आ रहा है, लेट से आपके पास बहुत सारा लीड डेटा आ रहा है, तो आप सेगमेंट वाइज कैंपेन रन कर सकते हैं। लेट से स्टूडेंट्स को आपको करना है तो एक सिंगल स्टूडेंट की कैंपेन कर सकते हैं। आपको क्लास वाइज कोई कैंपेन करना है वो आप कर सकते हैं। आपको कोई कोर्स वाइज करना है वो आप कर सकते हैं। अपडेट्स आपको कोई भेजना है, आपको अलर्ट भेजना है तो आप उस ये सब आप कर सकते हैं। आप डेटा कैप्चर भी कर सकते हैं और अपलोड भी कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ फीचर दिए हुए हैं, power of Q R code. तो आप unlimited Q R code create कर सकते हैं to capture data from various sources. आप you can create custom forms to capture the data and connect with connect via Q R code. आप ट्रिगर कर सकते हैं प्री डिफाइंड मैसेजेस, कैंपेन, आप जो भी डेटा कैप्चर कर रहे हैं रियल टाइम में। इसके अलावा आप trigger any content via S M S, WhatsApp, voice call और ईमेल, जो भी आपने डेटा कैप्चर किया है, ठीक है। तो क्यू आर कोड के साथ आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, ठीक है। मिस्ड कॉल के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे दिया है power of missed call. So missed call number आप यूज़ करके काफ़ी अच्छे तरीके से you know leads को कैप्चर कर सकते हैं। uh, आप मिस्ड कॉल नंबर पर कस्टम फॉर्म्स के थ्रू भी डेटा कैप्चर कर सकते हैं। आप you know आप ट्रिगर कर सकते हैं pre defined campaign on the capture data and same thing like S M S, WhatsApp तो आप ट्रिगर कर ही सकते हैं। So this tool is very helpful one on one with everyone. आप voice, voice call, WhatsApp, you know S M S और ईमेल के थ्रू हर सिंगल पर्सन को या लीड को आप पर्सनलाइज टच दे सकते हैं। वो आपको वो फीचर इसके साथ आपको मिलता है। रिपोर्टिंग की जैसे मैंने बात करी तो कस्टम रिपोर्ट ऑन डिमांड है। आपको अगर कोई रिपोर्ट स्पेशल चाहिए वो मिल जाता है। आपको मल्टीपल फिल्टर्स मिल जाते हैं जन रिपोर्ट जनरेट करने के लिए एंड मल्टीपल लॉगिन्स मिल जाते हैं आपको, ठीक है। सो ये सारी जो फीचर्स मैंने बताए हैं आपको मिल जाते हैं अगर आप कॉलेज इंस्टीट्यूट को यूनिवर्सिटी रन कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आप अपने कॉलेज इंस्टीट्यूट्स और यूनिवर्सिटी को ऑटोमेट करें, चाहे फिर leads हो, सेल्स हो, मार्केटिंग है, तो वो सब आप इस सिस्टम को यूज़ करके ईजिली मैनेज कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो please subscribe our channel and share this video immediately. अगर आपको हमारी टीम से बात करनी है तो नंबर आपको मैंने हर स्लाइड के नीचे दिया हुआ है। हमारी जो वेबसाइट है specially for automation, that is autoresponders dot com, direct number है हमारा आ, वो दिया हुआ है और कॉल सेंटर का नंबर दिया हुआ है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया है, आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो please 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 subscribe our channel and like this video, और अगर अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर करिए। Thank you.